अंचे ती उसमें सेनी आता है, तोप टेन एक्सपोर्टीड परड़क्ट फ्रोम इंडिया, यानि वो कौन-कौन से परड़क्ट है, दस क्रांतिकारी परड़क्ट, जो कि भारत से सबसे ज़ादे एक्सपोर्ट हो रहे हैं, जिनको एक्सपोर्ट करने में आपको मिल सकती एक्सपोर्ट होगा, कहां होगा, किस कंट्री में डिमांड है, कौन-कौन से परड़क्ट में आपके पास में, सारी डिटेल आपके पास में, इसी वीडियो में आपके मिलने वाले इस वीडियो का आप लाब सक जरूर देखिए, नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ राजी उसे सबसे जाधे एक्सपोर्ट हो रहे हैं, उसमें सबसे पहले पाइदान पर आता है, मिनरल आयल, मिनरल फ्यूल, वेक्स, बितुमिनिस यह जो इस टाइप के पेट्रोलियम परड़क्ट है, हम कुरूड आयल लेके आते हैं, उसको रिफाइन करते हैं, रिफाइन करके हम एक् 42.6 billion US डोलो का हर साल एक्सपोर्ट करते हैं, that is around 11.8% of the total export of भारत, आगर मैं सेकिंड परड़क्ट की बात करूं, सर मिनरल आयल वगरा तो मेरी बस की बात नहीं है, तो बड़ी-बड़ी कंपनी कर रही है, कोई बात नहीं है, आपके कैपसिटी बहार है, तो कोई बात नही हैं, जो कि भारत 39.7 billion US डोलो का हर साल एक्सपोर्ट करता है, that is around 11% of the total export of भारत, अगर मैं बात करूं कि सर मेरा तो अभी जैंस जोलरी का भी इतना जाद बजट नहीं है, कोई और नॉर्मल परड़क्ट बताइए, next आपको बताता हूं, third place पे कौन सा है, organic chemical, हम organic chemical चाइना क को भी एक्सपोर्ट करते हैं, और USA को भी एक्सपोर्ट करते हैं, और बाकी कंट्री को भी एक्सपोर्ट करते हैं, खासकर से चाइना को जबरदस्त क्वांटिटी में एक्सपोर्ट करते हैं, पास की कंट्री है, transportation भी कम लगता है, तो भारत कितना एक्सपोर्ट करता है, organic chemical केमिकल हर साल 25.10 बिलियन यूस डॉलर का लास्ट यह हमने एक्सपोर्ट किया है और गैनिक केमिकल डेट इजरांट 7 परसेंट टोटल एक्सपोर्ट ऑफ भारत सर फोर्थ नमबर बताएं फोर्थ नमबर पर कौन सा प्रड़क्ट है मेरी टोप लिस्ट में फोर्थ नमबर प एक्सपोर्ट किया है और इजरांट 6.8 परसेंट टोटल एक्सपोर्ट ऑफ भारत सर पांच वह नमबर बताएं यह पांच नमबर पर कौन सा प्रड़क्ट आता है पांच नमबर पर आता है इलेक्रिकल आइटम एलेक्रिकल जो भी है अगर उसमें आपका इंट्रस्ट है तो आप वो सेलेक्ट कर सकते हैं क्योंकि भारत लास्ट एर एक्सपोर्ट किया है 22.90 बिलियन युएस डॉलर का देट इजरांट 6.40 परसेंट टोटल एक्सपोर्ट ऑफ भारत अगर मैं 6 नमबर की बात करूं सर छटे नमबर पे कौन सा प्रड़क्ट आता है आपकी लिस् सेट को मिला के हमारे पास मोर देन 5,000 एफ डिया अप्रूट से और हमें जो मैनिफिक्ट्रिंग यहां पर बहुत सस्ती पड़ती है क्योंकि लेबर कोस्ट भी हमारे पास में बहुत सस्ती है कम दाम वाली है यानि फार्मसोटिकल परड़क्ट या मैडिशीन दवाईयां ब अगर फार्मसोटिकल परड़क्ट आपका परड़क्ट है और आप एक्सपोर्ट करना चाहते हैं तो आप एक्सपोर्ट करिए अच्छी आपको देखेगी क्योंकि भारत ने लास्ट एक्सपोर्ट किया 20.70 बिलियन युएस डॉलर का देट इस राउंड 5.80 पर्शन देट आप अगर मैं वहीकल और वहीकल की बात करूं यानि ऑटमोबाइल लाइट मोटर वहीकल है वौको फेशन धेखेँ चेही क्पार्ट'. वहिकल और वहिकल स्पेर पार्ट तो आप एक्सपोर्ट कर सकते हैं बड़ी अच्छी आपके पास में क्योंकि भारत ने लास्ट येर हमने जो एक्सपोर्ट किया 17.10 billion एक्सपोर्ट किया है यहां से एक्सपोर्ट हो रहा है भारत से अगर आपका परड़क्त है भारत ने एक्सपोर्ट किया लास्ट येर 13.80 billion एक्सपोर्ट करते हैं उसको रिसाइक्लिंग करके उसका इंगोट भी बनाके एक्सपोर्ट करते हैं तो आप आईए एल्मिनियम परड़क्त एक्सपोर्ट करिए क्योंकि भारत ने लास्ट येर अल्मिनियम परड़क्त एक्सपोर्ट किया है 10.20 billion एक्सपोर्ट का जैट इस अराउन 2.80% टोटल एक्सपोर्ट और भारत अगर मैं बात करू आइरन एंड इस्टील परड़क् आइट इस अराउन 2.5% टोटल एक्सपोर्ट और अगर मैं टेक्निकल रिसर्च की बात करूं आरेस ग्लोबल एक्सपोर्ट प्राइवेट लिमिंटिर के जो टेक्निकल इस्टीव पॉइंट सिक्जिरो बिलियन यूएस डॉलर का और यह वो पैसा है जो एक्शुल में हमा सरंद नहीं कर रहा हूं जसका नंबर बड़ा हो सकता है तो बारत ने इतना एक्सपोर्ट किया इंपर्ट भी हम करते हैं और एक experience export import trainer को ढूण रहे हैं जो आपका आपके business start करने में help परेगा step by step then join our training our practical export import training training को join करने के लिए आप हमारी website visit कर सकते हैं www.aglobalexport.com और you can directly call us on 9014582523 Thank you call now